छात्र नया आया है, इसका नाम जतिन है और यह छात्रा भी नई आई है, इसका नाम पिंकी है। जतिन बहुत अच्छी कविता लिखता है और पिंकी बहुत अच्छा गाना गाती है।
जतिन और पिंकी दोनों संज्ञा हैं, लेकिन अध्यापक ने जतिन को छात्र कहा और पिंकी को छात्रा कहा। कविता के साथ अच्छी शब्द लगाया और गाने के साथ अच्छा, क्योंकि जतिन छात्र गाना पुल्लिंग शब्द है तथा पिंकी छात्रा और कविता स्त्रीलिंग शब्द हैं। संज्ञा के जिस रूप से उसके पुरुष जाति या स्त्री जाति होने का बोध होता है, उसे लिंग कहते हैं। लिंग दो प्रकार के होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। पुल्लिंग पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्द पुल्लिंग कहलाते हैं, जैसे श्रीमान, पंडित, हाथी। स्त्रीलिंग स्त्री जाति का बोध कराने वाले शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं, जैसे श्रीमती, पंडिताइन, हथिनी। कुछ प्राणीवाचक संज्ञाएँ जो प्रायः पशु पक्षी या कीट आदि हैं, पुरुष व स्त्री दोनों का ज्ञान कराने पर भी नित्य पुल्लिंग या नित्य स्त्रीलिंग होते हैं। नित्य पुल्लिंग शब्द तोता, बिच्छू, मच्छर, कीड़ा, चीता, कौवा, भेड़िया, उल्लू, पशु, पक्षी, खरगोश, खटमल, गैंडा। नित्य स्त्रीलिंग शब्द गिलहरी, छिपकली, मछली, लोमड़ी, तितली, चील, कोयल, दीमक, मकड़ी, मैना। प्राणियों के समूह का बोध कराने वाली संज्ञाएँ व्यवहार के आधार पर कुछ पुल्लिंग तथा कुछ स्त्रीलिंग रूपों में होती हैं, जैसे पुल्लिंग कुटुंब, झुंड, दल, समूह, समाज, परिवार। स्त्रीलिंग सरकार, सभा, भीड़, सेना, परिषद, कमेटी। पुल्लिंग की पहचान। निम्नलिखित संज्ञा शब्द पुल्लिंग होते हैं। देशों के नाम भारत, जापान, अमेरिका। सागरों के नाम अरब सागर, हिंद महासागर। पर्वतों के नाम विंध्याचल, हिमालय। ग्रहों के नाम सूर्य, चंद्र, मंगल, शनि आदि। अपवाद पृथ्वी। अनाजों के नाम गेहूँ, चना, बाजरा। अपवाद ज्वार, मटर, मक्का। वृक्षों के नाम आम, पीपल, बरगद। अपवाद इमली। फलों के नाम आम, संतरा। अपवाद लीची, जामुन। द्रव्य पदार्थों के नाम घी, तेल, दही, पानी। अपवाद लस्सी, चाय। धातुओं के नाम सोना, लोहा, तांबा, हीरा, पन्ना। अपवाद पीतल, चांदी।
दिनों के नाम, सोमवार, मंगलवार, समय विभाग के नाम, सप्ताह, युग, घंटा, सुबह, मास, वर्ष, क्षण, अपवाद, रात, दोपहर, संध्या, शरीर के कुछ अंग, हाथ, पैर, सिर, माथा। जिन शब्दों के अंत में आ, आपा, खाना, त्व, पन, आओ, ना, आर इत्यादि प्रत्यय हो, वे पुल्लिंग होते हैं। विशिष्ट स्थानों के नाम, वाचनालय, भोजनालय, चिकित्सालय, मंदिर, आकारांत और आकारांत शब्द, धन, भोजन, घर, छिलका, कपड़ा, व्यवसाय सूचक शब्द, जैसे समाज, सम्मेलन, झुंड, स्त्रीलिंग शब्दों की पहचान, नदियों के नाम, गंगा, यमुना, कृष्णा, कावेरी, रावी, झेलम, नक्षत्रों के नाम, रोहिणी, अश्विनी, तिथियों के नाम, अमावस्या, पूर्णिमा, द्वितीया, भाषाओं के नाम, हिंदी, अंग्रेज़ी, लिपियों के नाम, देवनागरी, रोमन, अरबी, शरीर के कुछ अंगों के नाम, गर्दन, छाती, कमर, नाक, जीभ, टांग, उंगली, प्रत्ययों से बनने वाले शब्द। जिन शब्दों के अंत में आवट, आई, ता, नी, आहट, इमा, ई, री, त इत्यादि प्रत्यय हों, वे स्त्रीलिंग होते हैं।
पुल्लिंग शब्दों से स्त्रीलिंग बनाने के नियम इस प्रकार हैं। अ को आ करके, आचार्य, आचार्या, अनुज, अनुजा, प्रिय, प्रिया, शिष्य, शिष्या, महोदय, महोदया, भवदीय, भवदीया, वृद्ध, वृद्धा, अ और आ को ई करके, पुत्र, पुत्री, देव, देवी, चाचा, चाची, घोड़ा, घोड़ी, दादा, दादी, रस्सा, रस्सी, लड़का, लड़की, बेटा, बेटी, मामा, मामी, अ तथा आ को इया करके, बंदर, बंदरिया, गुड्डा, गुड़िया, डिब्बा, डिबिया, चिड़ा, चिड़िया। व्यवसायवाचक, जातिवाचक तथा उपनामवाचक शब्दों में इन या आयन जोड़ने से हलवाई, हलवाइन, दर्जी, दर्जिन, माली, मालिन। संबंध जाति तथा उपनामवाचक शब्दों में आनी अथवा आणी जोड़ने से देवर, देवरानी, नौकर, नौकरानी, सेठ, सेठानी, क्षत्रिय, क्षत्राणी। प्राणीवाचक और जातिवाचक संज्ञाओं में नी जोड़ने से ऊँट, ऊँटनी, भील, भीलनी, सिंह, सिंघनी। तत्सम संज्ञा शब्दों में अक को इका करने से लेखक, लेखिका, पाठक, पाठिका, अध्यापक, अध्यापिका, गायक, गायिका, सेवक, सेविका, नायक, नायिका। तत्सम शब्दों में मान और वान को क्रमशः मति और वती करने से बुद्धिमान, बुद्धिमती, श्रीमान, श्रीमती, आयुष्मान, आयुष्मती, पुत्रवान, पुत्रवती, इन्हीं प्रत्यय जोड़ने से यशस्वी, यशस्विनी, स्वामी, स्वामिनी, हाथी, हथिनी, हंस, हंसिनी। नित्य पुल्लिंग तथा नित्य स्त्रीलिंग शब्दों में क्रमशः मादा और नर शब्द जोड़ने से भालू, मादा भालू, खरगोश, मादा खरगोश, तोता, मादा तोता, नर चील चील, नर मक्खी मक्खी, नर मैना मैना। अन्य शब्द पिता, माता, पुरुष, स्त्री, विद्वान, विदुषी, ससुर, सास, सम्राट, सम्राज्ञी, कवि, कवियित्री, राजा, रानी, पति, पत्नी, बैल, गाय। कुछ सर्वनाम शब्दों का लिंग परिवर्तन निम्न प्रकार होता है। मेरा, मेरी, तुम्हारा, तुम्हारी, उसका, उसकी, तेरा।